थोड़ा सा मैं आदिवासियों के बारे में बोलना चाहता हूं। आपके लिए कांग्रेस पार्टी क्या करने जा रही है? सबसे पहले जो भी आपकी जमीन की क्लेम्स हैं, फॉरेस्ट राइट एक्ट के मुताबिक जो भी जमीन पर आपका हक बनता है, उन सब क्लेम्स को हम एक साल के अंदर सेटल करवा देंगे। मैंने पहले कॉन्ट्रैक्ट लेबर की बात की। जब भी गरीब लोगों के रोजगार की बात होती है, चाहे वो आदिवासी हो, दलित हो, पिछड़े हो, जनरल कास्ट के गरीब लोग हों, तो उनको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रखा जाता है, उनको परमानेंट नहीं किया जाता। किसी प्राइवेट कंपनी में कोई मैनेजर रखा जाता है तो उसे परमानेंट जॉब दी जाती है, आईएएस अफसर को परमानेंट जॉब दी जाती है, मगर गरीब लोगों को कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जॉब दी जाती है, ठेकेदारी से जॉब दी जाती है, और जब भी उसको हटाने की जरूरत होती है, एक मिनट में बिना कोई कॉम्पनसेशन उसको उठा के बाहर फेंक देते हैं। ये जो ठेकेदारी प्रथा है, इसको कांग्रेस पार्टी की सरकार खत्म करने जा रही है। सरकार में और पब्लिक सेक्टर यूनिट्स में ठेकेदारी प्रथा हम बंद करेंगे और जिसको भी नौकरी मिलेगी वो परमानेंट नौकरी होगी, वो सरकारी नौकरी होगी और वो किसी ठेकेदार के थ्रू नौकरी नहीं होगी। इससे आदिवासियों को, दलितों को, पिछड़ों को, गरीब जनरल कास्ट के लोगों को फायदा होने जा रहा है। एससी, एसटी और ओबीसी की जो स्कॉलरशिप्स हैं उनको हम दुगना करने जा रहे हैं। और शायद सबसे बड़ा काम, जहां भी आदिवासियों की 50% से ज्यादा आबादी है, वहां पे हम 6 शेड्यूल को लागू करने जा रहे हैं। अब बीजेपी के लोग गलत बात फैला रहे हैं, कह रहे हैं कि 6 शेड्यूल के माध्यम से बाकी लोगों को नुकसान होगा। यह बिल्कुल गलत है। 6 शेड्यूल का मतलब कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर नहीं चलाएगा, लोकल लेवल पे कमेटी चलाएगी। उस कमेटी में आदिवासी होंगे, ओबीसी होंगे, दलित होंगे, जनरल कास्ट के लोग होंगे।
तो ओबीसी को, दलित को नुकसान नहीं होगा, किसी को नुकसान नहीं होगा। सिर्फ यह बात होगी कि आपका जो लोकल एरिया है, आप लोग उसको लोकली चलाओगे, पंचायत के लेवल से चलाओगे, वार्ड के लेवल से चलाओगे, और ऊपर से दिल्ली से या डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के ऑफिस से वो नहीं चलाया जाएगा। यह फर्क है। और इससे सिर्फ आदिवासियों को नहीं फायदा होगा, हर वर्ग को फायदा होगा। तो ये हम उन डिस्ट्रिक्ट्स में करने जा रहे हैं जहां भी आदिवासियों की आबादी 50% से ज्यादा है, और इससे ना किसी ओबीसी का नुकसान होगा, ना किसी गरीब जनरल कास्ट का नुकसान होगा। इससे सिर्फ यह फर्क पड़ेगा कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर नहीं चलाएगा, लोकल एरिया से ये आपका पूरा का पूरा काम किया जाएगा। तो आपको डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा, आप गांव से, छोटे छोटे कस्बों से ही अपनी सरकार को चलाओगे। ये फर्क है। भाई और बहनों, आपने देखा होगा, मैंने शुरुआत में आदिवासी और वनवासी की बात की। आपने देखा होगा बीजेपी ने एक वीडियो वायरल किया, उसमें उनका एक कार्यकर्ता एक आदिवासी युवा पर, हिंदुस्तान के भविष्य पर पेशाब कर रहा था। आपने देखा होगा, देखा? पूरे हिंदुस्तान में उन्होंने ये वीडियो फैलाया। पहले पेशाब करते हैं और फिर पूरे हिंदुस्तान में बीजेपी के लोगों ने इस वीडियो को फैलाया, आपका अपमान किया। यह फर्क है आप में, हम में और उनमें। हम आपको अपना हक देने की बात करते हैं, आपके युवाओं को स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में डालने की बात करते हैं, आपको सरकारों में शामिल करने की बात करते हैं, और उनके कार्यकर्ता आपके बच्चों पर पेशाब करते हैं। तो यही फर्क है। अब आखिरी बात, सबसे बड़ी बात, देश में 8% आदिवासी हैं, 8% आदिवासी हैं, 50% तकरीबन पिछड़े वर्ग के लोग हैं, 15% दलित हैं।
आप हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों की लिस्ट निकालो, 200 सबसे बड़ी कंपनियों की लिस्ट निकालो, उनके मालिकों के नाम की लिस्ट निकालो। इन कंपनियों में आपको एक आदिवासी नहीं मिलेगा, एक दलित नहीं मिलेगा, एक पिछड़ा नहीं मिलेगा। ये हमारे मीडिया के कैमरा लिए लोग खड़े हैं, इनके मालिकों में आपको एक आदिवासी नहीं मिलेगा, एक दलित नहीं मिलेगा, एक पिछड़ा नहीं मिलेगा, एक गरीब नहीं मिलेगा। इसीलिए ये आपकी बात नहीं करते, इसीलिए कभी भी ये किसानों की बात नहीं करेंगे, मजदूरों की बात नहीं करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट लेबर की बात नहीं करेंगे। तो हिंदुस्तान की संस्थाओं में अगर आप देखें, हिंदुस्तान के प्राइवेट अस्पतालों को देखिए, प्राइवेट कॉलेज, प्राइवेट यूनिवर्सिटी को देखिए, बड़ी बड़ी कंपनियों को देखिए, आपको उनमें ना एक आदिवासी मिलेगा, ना एक पिछड़ा मिलेगा, ना एक दलित मिलेगा, गरीब कास्ट, गरीब जनरल कास्ट का भी नहीं मिलेगा। हिंदुस्तान की सरकार 90 लोग चलाते हैं, आईएएस अफसर हैं, दिल्ली में बैठते हैं, पूरा बजट वो बांटते हैं। सेना को कितना पैसा मिलेगा, सड़क के लिए कितना जाएगा, स्वास्थ्य में कितना जाएगा, सड़क बनाने में कितना जाएगा, रेलवेज को कितना मिलेगा। 90 अफसर सारे के सारे निर्णय लेते हैं। नरेंद्र मोदी जी कहते हैं कि ओबीसी सरकार चला रहा हूं। नरेंद्र मोदी जी कहते हैं कि आदिवासियों की रक्षा करता हूं। भाइयों और बहनों, 90 में से एक अफसर आदिवासी है, 90 में से एक। आपकी आबादी 8%, और वो जो एक अफसर है उसको कोने में बैठा रखा है, उसको कोई जिम्मेदारी नहीं देते। बात समझनी है तो मैं बताता हूं। अगर हिंदुस्तान की सरकार 100 रुपए खर्च करती है तो आदिवासी अफसर 10 पैसे का निर्णय लेता है। पिछड़े अफसर 100 रुपए में से 5 रुपए का निर्णय लेते हैं। दलित अफसर 100 रुपए में से 1 रुपए का निर्णय लेते हैं।
50% आबादी, 5% हिस्सेदारी। दलितों की 15% आबादी, 100 रुपए में से 1 रुपया, और आदिवासियों की 8% आबादी और 100 रुपए में से 10 पैसे। 10 पैसे आज के टाइम में 100 रुपए में से 10 पैसे आपके। तो यह बदलना है। कैसे बदलेगा? जाति जनगणना, दूध का दूध पानी का पानी। उसके बाद इकोनॉमिक सर्वे, धन का सर्वे, हिंदुस्तान में कितना धन है, किसके पास है, किसके हाथों में है, आदिवासियों के हाथों में कितना, दलितों के हाथों में कितना, पिछड़ों के हाथों में कितना, गरीब जनरल कास्ट के हाथों में कितना, यह करना है। जैसे चोट लगती है, आप अस्पताल जाते हो, डॉक्टर कहता है भैया एक्सरे कराओ। मैं यही कह रहा हूं, हिंदुस्तान में करोड़ों लोगों को चोट लग रही है, मैं ये कह रहा हूं कि भैया एक्सरे करा दो, पता लगा दो कि धन किसके हाथ में है।